आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूंगा एक बहुत ही फेमस राइटर Franz Kafka के बारे में। इनकी एक शॉर्ट स्टोरी है, उसको डिस्कस करूंगा। लेकिन अगर आपने इनकी मेटामॉर्फोसिस को पढ़ा है तो मैं उम्मीद करता हूं आप Franz Kafka के एक बहुत बड़े फ़ैन होंगे, जैसे मैं हूं। आज हम डिस्कस करेंगे इनकी एक short story a Hunger Artist. ये एक बहुत ही ब्लीक, ब्लीक यानी ख़राब बोल लो या कोल्ड टाइप की शॉर्ट स्टोरी है, जिसका कोई क्लियर मॉरल या एंड बताया नहीं गया है। वो हमें खुद ही समझना पड़ेगा, एंड में मैं समझा दूंगा। तो ये कहानी है एक भूखे कलाकार की, यानी एक Hunger Artist जिसको कुछ करना आता नहीं था, सिर्फ वो भूखा रहता था और एक पिंजरे में कैद रहता था। उसका यही काम था, भूखा रहकर पिंजरे में पड़ा रहना। पहले इसका ये काम बहुत फेमस था, बहुत सारी फैमिलीज इसको देखने के लिए जमा होती थी। लोगों को मज़ा आता था किसी एक ही ऐसे इंसान को देखने में जो सूख सूख कर इतना पतला हो गया, जो बहुत क्रीपी टाइप का लगता था। लोग डर जाते थे इसको देखकर। बच्चे तो उसका मजाक भी बनाते थे, वो बड़ा डरावना सा लगता था। लेकिन वो अपना काम बड़ा ईमानदारी से करता था। इतनी ईमानदारी से काम करने के बावजूद भी उस Hunger Artist को गुस्सा बस इसी बात पर आता था कि लोग सोचते थे वो ज़रूर चीटिंग करता होगा। लोगों को भरोसा नहीं होता था कि 40 दिन तक इतना टाइम आदमी भूखा कैसे रह सकता है। उसका एक मैनेजर भी था। शुरू-शुरू में आर्टिस्ट ने अपने इस अनोखे काम से काफ़ी पैसा बनाया, क्योंकि काम नया था, अनोखा था, तो लोग देखने आते थे। एक ऐसे आदमी को देखने आते थे जो भूखा मरता था, पिंजरे में पड़ा पड़ा। और ये भी खुद को एक आर्टिस्ट मानता था, कोई सर्कस का जानवर नहीं जो पिंजरे में पड़ा है और लोग उसको देखने आए। लेकिन इसकी आत्मा रोती थी जब लोग ऐसा कुछ बोल दें। लोग तो रात रात को टॉर्च लेकर खड़े होते थे देखने के लिए कि ये कुछ खा तो नहीं रहा। और ये बात इसे इतना लगती थी कि लोगों को इसकी ईमानदारी का इतना भी भरोसा नहीं। उस आर्टिस्ट के मैनेजर ने एक लिमिट बना रखी थी कि कोई इंसान 40 दिनों से ज़्यादा भूखा नहीं रह सकता, तो 40 दिनों के ड्यूरेशन के अंदर अंदर इसको एक बार कुछ ना कुछ खाने को दिया जाए। और जब भी इसको कुछ खिलाने का टाइम आता था तो डॉक्टर्स और दो लेडीज़ आते थे इसको खाना पीना खिलाने के लिए, पिंजरे से बाहर निकालते थे और उस वक्त अच्छी पब्लिक जमा होती थी। मजबूरी थी इसे खाना खाना पड़ता था, वरना ये तो एक्सटेंड करना चाहता था अपने इस टाइम को। इसका मन नहीं करता था खाने का, लेकिन पब्लिक और मैनेजर उसे जबरन खिलाते थे। अब समय गुजरता गया, अनफॉर्चुनेटली धीरे-धीरे लोगों का इंटरेस्ट इस काम से हटने लगा। लोगों का इंटरेस्ट अब उसे देखने में जो भीड़ जमा होती थी वो अब कम होने लगी। धीरे-धीरे भीड़ और कम होने लगी और फिर लोगों ने आना ही बंद कर दिया। लोग एकदम गायब हो गए। कुछ चंद लोग उसे देखने आया करते थे। और अब जब उसे देखने कोई भी नहीं आता था तो आखिर उसे उस काम में जाना पड़ा, उसे वो काम करना पड़ा जिसे वो कभी नहीं करना चाहता था। उसने एक सर्कस में बात की और सर्कस में काम पकड़ लिया। अब सर्कस वाले ने क्या किया, उसका पिंजरा बड़े-बड़े जानवरों के पास में रखवा दिया, एक अटेंशन वाली जगह पर, जब लोग आए तो उसे देखें। एक ऐसी जगह पिंजरा रखवाया था जहां लोगों की नज़र उस पर पड़ जाए, लेकिन बहुत कम लोग उसे देखने रुकते थे वहां पर। वहां पर एक बोर्ड था जो डेली अपडेट होता था कि इतने दिनों से ये भूखा है।
इवेंचुअली कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेता था एक भूखे आदमी को भूखा मरता देखने में। पहले पहले तो सर्कस वाला एक बोर्ड पर अपडेट करता था कि कितने दिनों से ये भूखा है, लेकिन बाद में उसने वो भी बंद कर दिया। रिजल्ट ये हुआ कि आर्टिस्ट ने अपनी फास्टिंग की लिमिट्स को बढ़ा दी, जो कि वो चाहता था, लेकिन बाद में ये खुद भी भूल गया कि कितने दिनों से ये भूखा है। गुजरते वक्त के साथ वो छोटा होता गया और छोटा होता गया और बहुत वीक हो गया। वो हड्डियों का ढांचा बन गया। और एक दिन सर्कस वाले ने उसे टच करके देखा कि वो जिंदा भी है या मर गया। वो मरने ही वाला था और मरने से पहले उसने सर्कस वाले से एक बात बोली। सर्कस वाले ने जब उससे पूछा कि वो भूखा क्यों रहता है, तो वो बोला कि मुझे आज तक ज़िंदगी में अपनी पसंद का खाना ही नहीं मिला, अगर मिलता तो मैं भी तुम सब की तरह जीता। ये उसके लास्ट वर्ड्स थे और इसके बाद वो मर गया। सर्कस वालों ने उसका पिंजरा हटा दिया और उसकी जगह एक जगुआर का पिंजरा लगा दिया। ये कहानी एक एलेगरी है दोस्तों। इस कहानी के जरिए काफ्का ने उन लॉयल आर्टिस्ट के बारे में बताया है जिनके काम की कोई कदर नहीं करता। वो आर्टिस्ट तो अपने काम के लिए ईमानदार था, लेकिन लोग नहीं थे। वो मैनेजर नहीं था और वो सर्कस वाला नहीं था। उन्हें बस पैसे पैसे से मतलब था, पब्लिक को एंटरटेनमेंट से मतलब था। आज सोसाइटी में एक आर्टिस्ट की वैल्यू तभी तक है जब तक वो दुनिया को एंटरटेन कर रहा है, जब तक वो डिमांड में है। और लोगों का उससे इंटरेस्ट खत्म हुआ तो लोग भी चले जाएंगे। उन्हें उसके आर्ट से कोई मतलब नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।